किसानों की आर्थिक खुशहाली न्यूनतम समर्थन मूल्य के माध्यम से धान अधिप्राप्ति की विशेषताएँ और किसानों का ऑनलाइन निबंधन के बारे में हम आपको इस वीडियो में बताएँगे। तो ख़रीफ़ विपणन मौसम 2019-20 में धान को न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी धान साधारण जो है आपका वो 1815 रुपये प्रति क्विंटल और धान ग्रेड ए 1835 रुपये प्रति क्विंटल निर्धारित किया गया है। किसानों का ऑनलाइन निबंधन दिनांक 6 नौ 2019 से आरंभ है। धान अधिप्राप्ति कार्यक्रम 15 ग्यारह 2019 से 31 तीन 2020 तक प्रभावी रहेगा। ऑनलाइन निबंधन विभाग की वेबसाइट www.cooperative.bih.nic.in पर किया जाना है। अपने श्रेणी में निबंधित किसान निर्धारित सीमा समय पर रैयत प्रति किसान 200 क्विंटल, यानी जो रैयत किसान हैं जिनका खुद का जमीन है वो 200 क्विंटल, एवं जो गैर रैयत हैं जो बटाईदार में करते हैं तो उन प्रति किसान को 75 क्विंटल अंतर्गत दो बार धान विक्रय कर सकते हैं, यानी दो बार बेच सकते हैं। रैयत किसान 200 क्विंटल, वहीं गैर रैयत किसान 75 क्विंटल के अंतर्गत दो बार सिर्फ बेच सकते हैं। अधिप्राप्ति कार्य में वंचित सहयोग एवं ऑनलाइन निबंधन में कठिनाई होने पर प्रखंड में पदस्थापित सहकारिता प्रसार पदाधिकारी के कार्यालय, जिला सहकारिता पदाधिकारी के कार्यालय, संयुक्त निबंधन के कार्यालय से संपर्क कर आप अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। समस्त कृषक बंधु योजना कार्यक्रम से संबंधित जानकारी, यदि आप इस कार्यक्रम से संबंधित किसी भी तरह की जानकारी लेना चाहते हैं तो विभाग के नियंत्रण कक्ष zero six one two double two double zero six nine three पर या toll free number one eight double zero three four five six two nine zero पर आप बात कर सकते हैं। किसानों का ऑनलाइन निबंधन जो होगा किस प्रकार से होगा मैं आपको बता दूँ कि धान अधिप्राप्ति वर्ष 2019-20 के अंतर्गत सभी किसानों को न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी का लाभ प्राप्त करने हेतु ऑनलाइन निबंधन कराना अनिवार्य होगा। कृषि विभाग द्वारा निबंधित कृषि विभाग का आईडी प्राप्त हो, किसान विभागीय पोर्टल पर वंचित कागजात अपलोड करने हेतु लॉगिन करना होगा तथा वे अधिप्राप्ति हेतु निबंधित हो जाएँगे। यदि कोई किसान कृषि विभाग द्वारा आवंटित निबंधन विवरण भूल गए हो तो वो अपना www.dbtagriculture.bihar.gov.in पर अपना निबंधन संख्या, आधार संख्या, निबंधित मोबाइल नंबर, जन्म तिथि या बैंक खाता डालकर प्राप्त कर सकते हैं। राज्य में वैसे किसान जो स्वयं की जमीन पर खेती कार्य किए हैं वे रैयत श्रेणी में तथा वैसे किसान जो दूसरों की जमीन पर खेती का कार्य किए हैं वे गैर रैयत श्रेणी में निबंधन कराएँगे। यहाँ पर निबंधन यानी रजिस्ट्रेशन पर एक और नया अपडेट है। पहले जो रजिस्ट्रेशन किसानों का होता था तो वहाँ पर गैर रैयत और रैयत ये दोनों का ऑप्शन नहीं आता था, तो वहाँ पर लोग ऐसे ही कर देते थे। लेकिन अभी क्या है, यहाँ पर थोड़ा सा अपडेट कर दिया गया है। अभी आपको वहाँ पर रैयत और गैर रैयत दोनों आएगा। तो जो रैयत में होंगे वो रैयत में ही करवाएंगे और जो गैर रैयत में होंगे वो गैर रैयत में ही अपना रजिस्ट्रेशन करवाएंगे। जानबूझकर गलत श्रेणी में निबंधन कराने पर आप पर कानूनी कार्रवाई हो सकती है। तो ख़रीफ़ विपणन मौसम 2019-20 में धान अधिप्राप्ति कार्य हेतु रैयत कृषकों के लिए ऑनलाइन निबंधन में आवश्यक कागजात यथा अपना फोटो, पहचान पत्र, बैंक पासबुक, एलपीसी यानी भूस्वामित्व प्रमाण पत्र या हाल के मालगुजारी रसीद, इनमें से कोई एक निबंधन कराते समय अपलोड करना अनिवार्य होगा। गैर रैयत किसानों के लिए एक अपना फोटो, दूसरा पहचान पत्र, तीसरा बैंक पासबुक, चौथा दूसरे की जमीन पर खेती करने से संबंधित स्व घोषणा प्रमाण पत्र, वार्ड सदस्य या किसान सलाहकार द्वारा सत्यापित अपलोड करना होगा। किसानों को धान के मूल्य का भुगतान 48 घंटे के अंदर पीएफएमएस के माध्यम से उनके आधार लिंक खाते में भेज दिया जाएगा।